भारतीय जनता पार्टी ने उदयपुर में हुई आतंकी हत्या के मामले में प्रदेश कांग्रेस सरकार पर तुष्टिकरण के आरोप लगाए हैं। पार्टी के वरिष्ठ नेता और राज्यसभा सांसद घनश्याम तिवाडी ने आज पार्टी मुख्यालय में पत्रकारों से बात करते हुए कहा कि राज्य की कांग्रेस सरकार हिंदू विरोधी सरकार है। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री ने प्रदेश में अल्पसंख्यकों के प्रति तुष्टिकरण, कांग्रेस आलाकमान को संतुष्ट करने और सत्ता बनाए रखने के लिए राज्य प्रशासन और पुलिस व्यवस्था को पूरी तरह कमजोर कर दिया है। उन्होंने गंभीर आरोप लगाते हुए कहा कि राज्य सरकार की ये हरकतें राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए गंभीर खतरा है।
राजस्थान सीमावर्ती प्रदेश है और पाकिस्तान से सबसे लंबी सीमा हमारी मिलती है। उस प्रदेश में 25 ऐसी घटनाएं हो गई जिनमें हत्याएं हुई, अनुसूचित जाति के लोगों की हत्या हुई, महिलाओं से रेप हुआ, उनका धर्म परिवर्तन किया गया, जुलूसों पर पत्थर फेंके गए और इन सब घटनाओं में सरकार ने पुलिस का मोरल डाउन किया। परिपक्व मुख्यमंत्री होते हुए भी अपरिपक्वतापूर्वक प्रधानमंत्री जी की, गृह मंत्री जी की और जेपी नड्डा जी की, उनके बारे में इस प्रकार की बातें बोली जिससे कि एक संप्रदाय के मन में उनके प्रति द्वेष की भावना पैदा हो जाए। करौली की घटना सबको पता है, बूंदी की घटना सबको पता है, अजमेर की घटना सबको पता है, बारां की घटना सबको पता है, अलवर की दो घटनाएं सबको पता है। इतनी घटनाएं हैं ये जिन पर असामाजिक तत्वों का और समाज कंटकों का संरक्षण किया गया और जो पीड़ित हैं उन लोगों के साथ अन्याय किया गया। ये जानबूझकर सरकार के द्वारा कराया गया है कि जिस प्रकार का राजस्थान वातावरण बनाया जा रहा है वो राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए खतरा है। और मैं समझता हूं कि सरकार इतने बड़े कांड के बाद जिस प्रकार आज भी लीपापोती कर रही है कि एनआईए जांच करेगी तो किसकी ढिलाई है पता आ जाए। तुष्टिकरण, अल्पसंख्यकों के तुष्टिकरण की, कांग्रेस के विधायकों और मंत्रियों को तुष्ट करने की और राहुल गांधी, प्रियंका गांधी और श्री सोनिया गांधी जी को संतुष्ट करने के लिए जिस प्रकार की चुहिलबाजी और घटिया किस्म का मजाक माननीय मुख्यमंत्री जी करते हैं, उसको देखकर उससे देश में प्रदेश में वातावरण खराब होता है और वो सारी परिस्थितियों के कारण से ही ये स्थिति पैदा हुई है। हम आज उस घटना की निंदा करते हैं, सरकार के इन कुकृत्यों को जनता के सामने लाना चाहते हैं आपके माध्यम से, और राज्य की जनता को धन्यवाद देना चाहते हैं कि उन्होंने शांतिपूर्ण क्रांति करके अपना रोष प्रदर्शित किया है।